हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 2.5 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। Write the following decimal number in the expanded form. हमें इसको डेसिमल नंबर्स को किसमें लिखना है? एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है। तो देखो हमारा क्या है, 20.03 है, तो हम देखेंगे पॉइंट, पॉइंट से हम अगर लेफ्ट हैंड साइड देखेंगे तो ये हमारा वंस होता है, इसको हम पढ़ते हैं वंस, और ये हमारा होता है टेंस। लेकिन राइट हैंड साइड में अगर देखेंगे क्या हमारा, ये हमारा टेंथ होता है। इसको इस जीरो को हम क्या करेंगे, टेंथ, और इसको हम बोलेंगे हंड्रेड्स। ओके, इसको हम क्या बोलेंगे, हंड्रेड्स। इसका टेंथ का मतलब क्या होता है, वन अपॉन टेन, और हंड्रेड का मतलब हो जाएगा वन अपॉन हंड्रेड्स। ओके, तो हम इसको अब एक्सपेंडेड फॉर्म में लिख सकते हैं। देखो वन टेन तो मतलब टू इंटू क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, प्लस जीरो इंटू वन पे तो वन। देखो ये वंस में ये टेंस में, तो टेंस में इसकी प्लेस वैल्यू कितनी है, टेन की है, तो टू इंटू टेन, इसकी वंस के तो जीरो इंटू वन प्लस, अब ये टेंथ है भाई, तो क्या है, zero into one upon ten हो जाएगा, प्लस कितना है, थ्री है तो हंड्रेड पे इसका क्या है, देखो टेंथ ये हंड्रेड, इसको टेंथ पढ़ते हैं, इसको हंड्रेड, तो three into three upon hundreds. Okay, अगर हम इसको करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, जीरो को वन से करेंगे तो जीरो हो जाएगा भाई, ये भी जीरो हो जाएगा पूरा, और प्लस नाइन अपॉन, ठीक है, ये हमारा किसमें है, टेन, तो ये वन अपॉन टेन होता, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन हंड्रेड्स हो जाएगा। ओके, ऐसे हमारे ये वन पे तो भाई टू है, वंस पे तो two into one, okay, plus zero किसमें, टेंथ पे, तो भाई पॉइंट के बाद है तो टेंथ आ जाएगा, means one upon ten, plus ये हमारा हंड्रेड्स पे है तो कितना, three into one upon hundreds. Okay, तो हमारा क्या आ जाएगा, टू प्लस जीरो हो जाएगा, प्लस थ्री अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। ओके, ये जीरो हो जाएगा मल्टीप्लाई करके जीरो और अपॉन टेन, तो ये हमारा जीरो हो जाएगा डिवाइड करके भी। तो ये देखो वन टेन हंड्रेड, तो टू इंटू हंड्रेड आ जाएगा, प्लस जीरो इंटू टेन हो जाएगा, plus zero into one, plus point के बाद देखो ये टेंथ होता है, ये क्या होता है tenth, it mean zero into one upon ten, plus ये हमारा क्या हो जाएगा hundreds, three into one upon hundreds. Okay, अगर हम इसको एक्सपेंड करेंगे तो टू हंड्रेड प्लस यहाँ जीरो हो जाएगा, प्लस जीरो हो जाएगा, प्लस ये भी zero, plus three upon hundred, वो हम इसको लिख सकते हैं प्लस थ्री अपॉन हंड्रेड से लिख सकते हैं। ओके, अब यहाँ देखो नेक्स्ट हमारा वन से है तो वन से, यहाँ टेंथ हंड्रेड थाउजेंड है, तो two into one plus zero into one upon ten plus hundred पे है तो क्या आ जाएगा, three into one upon hundred आ जाएगा, और ये हमारा थाउजेंड पे फोर, तो four into one upon thousand. Okay, तो हम इसको लिख सकते हैं टू प्लस ये जीरो हो जाएगा, plus three upon hundred plus four upon one thousand. Okay,